साथियों, यह परिवर्तन का दौर है। हर क्षेत्र में आवश्यकता अनुसार परिवर्तन हो रहे हैं, जैसे कृषि का क्षेत्र हो, चिकित्सा का क्षेत्र हो या फिर शिक्षा का। आज सभी टेक्नोलॉजी का उपयोग कर रहे हैं, चाहे वो हमारे बच्चे हो, पालक हो या फिर शिक्षक। हम देख रहे हैं कि हमारे पाठ्यक्रम में लगातार बदलाव होते जा रहा है, नई नई चीज़ें जुड़ती जा रही है, जिसके कारण अध्यापन कराना और भी चैलेंजिंग होता जा रहा है। इसके अलावा हमारे 21वीं सदी के बच्चे जो टेक्नोलॉजी के ज़्यादा करीब है, यदि शिक्षक भी टेक्नोलॉजी को अपनी शिक्षण पद्धति में शामिल कर ले तो उसका शिक्षण और अधिक प्रभावी हो जाएगा और वह बहुत आसानी से और रोचक तरीके से विषय वस्तु को बच्चों तक पहुंचा सकता है, क्योंकि टेक्नोलॉजी में ही ऐसी क्षमता है जो शिक्षक और विद्यार्थियों के बीच के संबंधों को मजबूत करता है। यदि शिक्षक टेक्नोलॉजी का उपयोग अपने अध्यापन में प्रभावी रूप से करे तो वह एक बेहतर मेंटर के रूप में आगे होगा। और हम सब यह बात जानते भी हैं और मानते भी हैं कि यदि कोई शिक्षक अपने अध्यापन में नवाचार करता है तो बच्चों के बीच में उसका विशेष स्थान होता है। हमारी कक्षाओं में जो बच्चे होते हैं उनकी समझने की क्षमता और सीखने के तरीके अलग-अलग होते हैं। कोई बच्चा ऑडियो वीडियो द्वारा, कोई एक्टिविटी से, कोई एनिमेशन से, तो कोई प्रिंट मटेरियल से, तथा कोई बच्चा सिमुलेशन जो कि एक डिजिटल एक्टिविटी का रूप है आदि से समझता है। इस प्रकार के मल्टीमीडिया कंटेंट को हम इंटरनेट में ढूंढते हैं और उसका अध्यापन में उपयोग भी करते हैं। लेकिन हर कंटेंट जो हम इंटरनेट में ढूंढते हैं उसका उपयोग करना लीगल नहीं है, परंतु ऐसे भी कंटेंट है जिसे हम फ्रीली यूज़ कर सकते हैं और जिसके लिए किसी प्रकार के पेड लाइसेंस की आवश्यकता नहीं होती है। इसे हम ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेस OER या मुक्त शैक्षिक संसाधन भी कहते हैं। ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेस का उपयोग कैसे कर सकते हैं और इससे हमारी टीचिंग को बेहतर कैसे बना सकते हैं, इसे जानने के लिए आइए सुनते हैं Homi Bhabha centre for science education के प्रोफेसर जी नागार्जुना को।